नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Kumar1way online classes में। आज के इस सेशन में हम एनिमल्स से रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं। CTET पेपर फर्स्ट में एनिमल्स से रिलेटेड क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं, सो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे और आप CTET की अच्छी तैयारी कर सकें। आइए शुरू करते हैं। तो जंतु भाग पार्ट सेकंड। प्रारंभिक स्तर पर जीवों का वर्गीकरण कीटों, पक्षियों, रेंगने वाले स्तनधारी के रूप में किया गया। सामूहिक रूप से इन्हें हम जानवर कहते हैं। जानवरों की विशेषताएं देख लेते हैं। हाँ, सबसे पहले देखते हैं हाथी की विशेषता। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, हाथी से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। 2021 में भी हाथी से रिलेटेड क्वेश्चन आया था। इसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं आइए जानते हैं। हाथी झुंड में रहते, ये आपको याद रखना, हाथी झुंड में रहते। एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलो से ज़्यादा पत्ती खा लेता है। ये 2021 में पूछा गया था कि फैक्ट पूछा गया था कि एक, एक दिन में एक हाथी कितने किलो से ज़्यादा पत्ती खा लेता, तो 100 किलो से ज़्यादा पत्ती खा लेता है। केवल 2 या 4 घंटे ही सोता है, ये भी आपको याद रखना। हाथी जो है केवल दो और दो से 4 घंटे ही सोता है। बुजुर्ग हथनी झुंड की नेता होती है, ये आपको याद रखना है कि जो हाथी का झुंड होता है उसमें कौन सा हाथी नेता होता है झुंड का, तो बुजुर्ग हथनी यानी जो ओल्ड एलिफेंट होती है, फीमेल एलिफेंट होती है, वो ही झुंड की नेता होती है। और हाथी जो है एक दिन में कितने किलो पत्तियां खा लेता है, तो 100 किलो की पत्तियां खा लेता है। ये आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट है हाथी के बारे में याद रखना है। आगे देखते हैं, 10 से 12 हाथी जो होते हैं वह उसमें एक बच्चे रहते हैं। हाथी 14 से 15 साल की आयु तक ही झुंड में रहते हैं, ये आपको याद रखना है। 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन 200 किलो होता है, ये भी आपको याद रखना है। आता है ये पेपर में 2021 में आया था कि हाथी के बच्चे का वजन कितना होता है, तो 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन 200 किलो का होता है। हाथी को केले बहुत पसंद है, हाथी को पसीना नहीं आता, वह पृथ्वी स्तर में सबसे बड़ा स्तनधारी जीव है जी, आपको याद रखना है। अब देखते हैं सांप की विशेषताएं। तो सांप की विशेषता क्या क्या है। भारत में केवल 4 तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, आपको ये याद रखना है। भारत में कितने तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, 4 तरह के। पहला नाग हो गया, फिर कैरात हो गया, दुबैया हो गया और अफाई हो गया। यही 4 टाइप के सांप पाए जाते हैं जो जहरीले होते हैं। सांप के काटने की दवा सीरम सांप के जहर से बनती है, ये आपको याद रखना है। सांप को 2 गोखले दांत होते हैं जिनके द्वारा वह जहर छोड़ता है। क्या कह रहा है, सांप के 2 खोखले दांत होते हैं जिसके द्वारा वह जहर छोड़ता है।
सांप के बाहरी कान नहीं होते, वह जमीन पर हुए कंपन से सुनता है, ये भी आपको याद रखना। सांप के दांत नुकीले होते परंतु वह भोजन को चबाता नहीं अपितु निगलता है, ये आपको याद रखना सांप के बारे में। और सांप कितने तरह के भारत में पाए जाते हैं? चार टाइप के। कौन कौन से? नाग हो गया, करैत हो गया, दुबैया हो गया और अफाई हो गया। आप जानते हैं गिलहरी की विशेषता, तो गिलहरी की क्या क्या विशेषता है? गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं लेकिन घिसने और कुतरने से छोटे हो जाते हैं। ये गिलहरी को आपका फैक्ट याद रखना गिलहरी से है कि गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, उसको कुतरने और घिसने से उसके दांत छोटे होते रहते हैं। ये गिलहरी का इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आता है। आप देखते हैं स्लॉथ के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट, स्लॉथ से हर बार पेपर में क्वेश्चन आते हैं, 2021 में भी आया था। स्लॉथ क्या है? स्लॉथ भालू जैसा जानवर है, ये आपको याद रखना है। A sloth bear like animal है, यह 18 घंटे तक सोता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। It sleep for eight hours, या है यह जो है स्लॉथ जो है 40 वर्ष तक ही जीता है। दैट अलाइव फोर्टीन ईयर, यह अपने पूरे ज़िंदगी में केवल 4 से 6 पेड़ों तक की पत्तियां ही खा पाता है। ये 40 वर्ष जीता है और केवल 4 से 6 पेड़ों की ही पत्तियां खा पाता है। ये 18 घंटे 24 घंटे में ये केवल 18 घंटे ही सोता है। स्लॉथ वेरी इंपॉर्टेंट है CTET के लिए, CTET लेवल फर्स्ट के लिए स्लॉथ से क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। आपको स्लॉथ से चार ऑप्शन दिए जाएंगे, इस तरह के चार ऑप्शन दिए जाएंगे जिसमें एक गलत होगा और वही आपका आंसर होगा और बाकी तीन आपके सही होंगे। इस तरह से पूछा जाता है। अब देख लेते हैं टाइगर की विशेषता क्या कह रही, बाघ की विशेषताएं। बाघ अपने शिकार का सही पता हवा द्वारा और मूंछों में कंपन से नाप लेता है, इससे अंधेरे में और ढूंढने में उसको मदद मिलती है। जो शेर है वो अंधेरे में शिकार इसी तरह करता, कंपन के द्वारा करता है। और बाघ मूत्र की गंध से दूसरे बाघ को पहचान करता है। जो बाघ है एक दूसरे की अपने पेशाब यानी टॉयलेट की गंध से, स्मेल से ही, यूरिन से ही दूसरे बाघ की पहचान करते हैं। जी आपको बाघ से इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है। और बाकी और क्या क्या विशेषता है, बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकते हैं। जो बाघ हैं मानव से यानी कि मनुष्य से, हम लोगों से छः गुना अंधेरे में बेहतर देख सकते हैं। ये बाघ की बहुत ही इंपॉर्टेंट विशेषताएं हैं। आप देखते हैं रेशम कीट की विशेषता बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रेशम कीट अपनी मादा को कई किलोमीटर दूर से पहचान लेती है। ये फैक्ट आपको याद रखना है, किससे? रेशम कीट से। आप देखते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट, कान सुनने में मदद करते हैं। पक्षी, मेंढक, छिपकली, मगरमच्छ के भी कान होते हैं लेकिन दिखाई नहीं पड़ते हैं, इनके छेद जैसे कान होते हैं। ये आपको याद रखना है। अंडे देने वाले जीव अंडा कहलाते हैं, जैसे मछली, मेंढक, सरीसृप और पक्षी। इन जीवों के कान दिखाई नहीं पड़ते व शरीर पर बाल नहीं होते हैं। आपको याद रखना है कि कौन-कौन से जीव अंडे देखते हैं और कौन-कौन से जीव के शरीर में बाल नहीं होता और कान की जगह केवल छिद्र होते हैं। आपको याद रखना है। नया फैक्ट क्या है, नया बच्चे देने वाले जीव जरायुज कहलाते हैं। आपको याद रखना, जो बच्चे देते हैं उनको जरायुज कहते हैं, जो अंडे देते हैं उनको अंडा कहते हैं। ये जैसे स्तनधारी इनके कान दिखाई देते हैं और तथा इनके शरीर पर बाल होते हैं। ये फैक्ट आपको याद रखना है। और देखते हैं, गाय के आगे के दांत छोटे, पीछे के बड़े व चपटे होते हैं। गाय से ये आपको फैक्ट याद रखना है। बिल्ली के दांत नुकीले मांस फाड़ने हेतु प्रयोग में आते हैं। ये भी आपको बिल्ली से फैक्ट याद रखना है। कंगारू चूहा कभी पानी नहीं पीता, ये भी आता है पेपर में, 2021 में पूछा गया था। कंगारू चूहा कभी पानी नहीं पीता है। छिपकली मेढक शरीर और सर्दी से बचने हेतु शीत निद्रा में चले जाते हैं। ये आपको याद रखना कौन कौन से जीव हैं जो शीत निद्रा में सर्दी से बचने हेतु चले जाते हैं, तो छिपकली हो गया, मेढक हो गया और सांप हो गया, ये सर्दी में बचने हेतु शीत निद्रा में चले जाते हैं। आपको याद, ये याद को याद रखना है कि कौन कौन से जानवर कितने घंटे सोते हैं। गाय चार घंटे सोती है, अजगर अट्ठारह घंटे सोते हैं, जिराफ दो घंटे सोते हैं, बिल्ली बारह घंटे सोती है, हाथी चार घंटे सोते हैं, शेर आठ घंटे सोते हैं। ये भी पेपर में पूछे जाते हैं। चार ऑप्शन दिए होंगे, उसमें आपको दिया होगा कि गाय चार घंटे सोती है, अजगर अठारह घंटे सोते हैं, जिराफ दो घंटे सोते हैं, वहीं एक लिखा होगा दिल, वहीं लिखा होगा बिल्ली दस घंटे सोती है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, जबकि बिल्ली बारह घंटे सोती है। इस तरह से मल्टीपल चॉइस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगले फैक्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। सांपों से क्या कहते हैं, सांपों को नचाने वाले को कालबेलिया कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, 2021 में ये भी आया था। सांपों को नचाने वाले को कालबेलिया कहते हैं। कालबेलिया लोग सांप के डंक से निशान से जाने जाते हैं कि किस सांप ने काटा है। कालबेलिया लोग बेटी की शादी में, जो कालबेलिया के लोग हैं अपनी बेटी की शादी के दौरान तोहफे में सांप देते हैं। ये राजस्थान में के निवासी होते हैं और इसी नाम से इनकी जनजाति द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला राजस्थान का एक भावमय लोकनृत्य कालबेलिया समाज जोगी नाथ संप्रदाय के अंतर्गत आता है। कालबेलिया समाज के संस्थापक गुरु कनिक नाथ जी थे। यहाँ नृत्य सपेरों के लिए प्रजाति द्वारा बदलते हुए सामाजिक आर्थिक प्रश्नों के प्रति रचनात्मक अनुकूल का एक शानदार उदाहरण है। नर्तक आमतौर पर महिलाएं होती हैं जो काले घाघरे पहनकर सांप की गतिविधियों के नकल करते हुए नाचती और चक्कर मारती हैं। ये आपको फैक्ट कालबेलिया से याद रखना कि कहाँ के निवासी हैं। ये राजस्थान का एक डांस है कालबेलिया नृत्य। आप जानते हैं बर्फ़ पे चलते बच्चे, देखो हम कैसे स्कूल पहुंचते हैं। मीलों फैली बर्फ़ पर चलकर हम हाथ पकड़ पकड़ कर उत्तर की पहाड़ियों बर्फ़ पर पैर जमाते हुए ध्यान से चलते हैं। ताज़ी बर्फ़ में पैर धंस जाते हैं, अगर बर्फ़ जमी हुई तो फिसल भी सकते हैं। ये आपको फैक्ट याद रखना है। नॉर्थन हिल्स में जो बच्चे हैं कैसे स्कूल जाते हैं, ये फैक्ट आपको याद रखना है। अब आते हैं पौधों से फैक्ट जान लेते हैं। पौधों से भी फैक्ट पूछे जाते हैं। पौधों की विशेषताएं, पौधों को पानी देने से मुरझाई हुई पत्तियां फिर से हरी हो जाती हैं क्योंकि उनमें प्रकाश संश्लेषण से भोजन बनता है। ये आपको याद रखना है।
अगला देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य व सूर्य का प्रकाश एवं क्लोरोफिल की आवश्यकता होती है। पत्तियों में हरे रंग क्लोरोफिल के कारण होता है, यह आपको सभी को पता होगा, यह आपको याद रखना। पौधे ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड दोनों का निष्कासन करते हैं। और देखते हैं रेगिस्तान ओक, बहुत ही इंपॉर्टेंट रेगिस्तान ओक के बारे में। रेगिस्तान ओक 10 फुट लंबा पौधा होता है जिसकी जड़ें 300 फुट गहरी व पत्तियां कम होती हैं। ये रेगिस्तान ओक है, इसको रेगिस्तान ओक कहते हैं। ये थे पौधे और एनिमल से CTET लेवल फर्स्ट के महत्वपूर्ण फैक्ट्स जो एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें और लास्ट तक ज़रूर देखें और अपना स्वयं के और अपने स्वयं के नोट्स ज़रूर बनाएं और इसको ज़रूर लिख लें क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।